Namaskar Dosto Swagat hai aapka apne channel ultimate knowledge पे। और अपनी आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं भविष्य जानने की एक और कला के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज की अपनी इस वीडियो में हम फिर से एक बार बात करेंगे भविष्य जानने की एक और नई कला के बारे में। हर इंसान अपना भविष्य जानना चाहता है, क्योंकि अपने भविष्य को लेकर के हर इंसान उत्साहित होता है। इंसान इस बात को जानना चाहता है कि भविष्य में उसके साथ किस प्रकार की घटनाएं घटेंगी, आने वाले भविष्य में वह क्या कर सकता है तथा उसका भविष्य किस प्रकार का होगा। वैसे तो स्वयं का या फिर दूसरों का भविष्य जानना इतना आसान भी नहीं है, लेकिन फिर भी आपने दुनिया में बहुत से ऐसे लोगों को सुना होगा जो कि भविष्य वक्ता है, उनकी भविष्यवाणियां सही हुई हैं। भारत ही नहीं अभी तो संपूर्ण संसार में बहुत से ऐसे लोग हुए हैं जिन्होंने भविष्य को लेकर के कई प्रकार की भविष्यवाणियां की और आने वाले समय में उनकी बातें बिल्कुल सही भी साबित हुई। इसीलिए यह बिल्कुल भी नहीं कहा जा सकता कि भविष्य जानना एक अंधविश्वास या फिर मिथक है। ऐसे ही एक भविष्य वक्ता थे जिनका नाम था नास्त्रेदमस। शायद आप लोगों ने भी नास्त्रेदमस का नाम सुना हो। उन्होंने भविष्य को लेकर के बहुत सी भविष्यवाणियां पहले ही कर दी थी और आने वाले समय पर उनकी बहुत सी भविष्यवाणियां एकदम सटीक भी साबित हुई थी। आज भी दुनिया में बहुत से ऐसे लोग मौजूद हैं जो कि भविष्य में होने वाली घटनाओं का एकदम सटीक और बिल्कुल सही आकलन कर सकते हैं और बहुत से लोग ऐसा कर भी रहे हैं। इसीलिए यह कहना कि भविष्य जानना कोई अंधविश्वास या मिथक है, अपने आप में ही स्वयं गलत साबित हो जाती है। हाँ, यह कहा जा सकता है कि भविष्य जानना इतना आसान भी नहीं है, क्योंकि भविष्य जानने के पीछे एक बहुत बड़ा ज्ञान और एक बहुत बड़ी कला छुपी होती है, जिस कला और ज्ञान को हर व्यक्ति आसानी से प्राप्त नहीं कर पाता। लेकिन उचित ज्ञान और सही मार्गदर्शन के द्वारा भविष्य जानने की कला को सीखा भी जा सकता है और बहुत से लोग ऐसा करते भी हैं। अपनी आज की इस वीडियो में हम जानेंगे भविष्य जानने की एक ऐसी ही कला के बारे में, जिस कला को जान करके आप भी अपना और दूसरों का भविष्य जान सकते हैं। तो आइए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। वैसे तो दुनिया में भविष्य जानने की हजारों कलाएं और विद्याएं मौजूद हैं और हर देश और क्षेत्र में इन विद्याओं और कलाओं को अलग-अलग नाम से जाना जाता है, लेकिन सभी कलाओं और विद्याओं का एकमात्र उद्देश्य होता है और वह उद्देश्य होता है भविष्य में होने वाली घटनाओं का सटीक आकलन करना। अपनी आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे हिंदू धर्म के अनुसार उस विद्या के बारे में जिस विद्या का उपयोग भविष्य जानने के लिए किया जाता है और आज भी बहुत से लोग इस विद्या का उपयोग कर भविष्य में होने वाली घटनाओं का आकलन करते हैं। हिंदू धर्म में मुख्यतः दो प्रकार की विद्याओं का वर्णन किया गया है, परा और अपरा। परा और अपरा ही वह विद्या है जिसे लौकिक और परालौकिक के नाम से भी जाना जाता है। आज भी दुनिया में हजारों संत और तांत्रिक इस विद्या का किसी न किसी रूप में उपयोग करते हैं। परा और अपरा विद्या अपने आप में बहुत बड़ी और विशाल है। परा और अपरा विद्या का उपयोग भारत में हजारों वर्षों से किया जा रहा है और आज भी दुनिया में कई ऐसे साधु और महात्मा हैं जो कि परा और अपरा विद्या की साधना करते हैं। असम का कामाख्या क्षेत्र परा और अपरा विद्या के लिए बहुत मशहूर है।
क्योंकि परा और अपरा ही वह विद्या है जिसके बल पर भूत, भविष्य और वर्तमान को जाना जा सकता है। इस साधना के द्वारा ही सिद्धियों को प्राप्त किया जाता है और जब किसी चीज की सिद्धि प्राप्त हो जाती है तो उस व्यक्ति के अंदर बहुत सी शक्तियां आ जाती हैं। अगर कोई व्यक्ति परा और अपरा साधना को सिद्ध कर लेता है तो उस व्यक्ति को बहुत सी सिद्धियां प्राप्त हो जाती है और अपनी सिद्धियों के बल पर वह व्यक्ति भूत, भविष्य और वर्तमान की घटनाओं को जान जाता है। लेकिन आजकल बहुत से लोग स्वयं स्वार्थ के लिए परा और अपरा विद्या का उपयोग दूसरों को नुकसान पहुंचाने के लिए करते हैं, जिसे काला जादू के रूप में भी जाना जाता है। निजी स्वार्थ के लिए बहुत से लोग इस विद्या का दुरुपयोग करके दूसरों को कष्ट पहुंचाते हैं। लेकिन यह भी एक सत्य है कि बुरे का अंत सदैव बुरा ही होता है। जो व्यक्ति परा और अपरा विद्या के द्वारा दूसरों को नुकसान पहुंचाते हैं या फिर उनका दुरुपयोग करते हैं, ऐसे व्यक्तियों का अंत भी बहुत बुरा होता है और अंत में उन व्यक्तियों के साथ भी बहुत बुरी बुरी घटनाएं घटने लगती हैं। इसीलिए परा और अपरा विद्या का उपयोग सदैव मानव कल्याण के लिए ही करना चाहिए। परा और अपरा विद्या को चार प्रकार से प्राप्त किया जा सकता है। पहला, देवताओं की साधना के द्वारा, दूसरा, योग साधना के द्वारा, तीसरा, मंत्रों के द्वारा और चौथा, किसी दिव्य जड़ी बूटी के द्वारा। इन चार तरीकों में से किसी भी एक तरीके को अपना करके आप लोग भी परा और अपरा विद्या का ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन परा और अपरा विद्या के ज्ञान प्राप्त करने के लिए किसी योगी का मार्गदर्शन होना बहुत जरूरी माना जाता है। और एक बात ध्यान देने वाली होती है कि परा विद्या से पूर्व अपरा विद्या का ज्ञान होना बहुत आवश्यक होता है। अपनी आज की इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूं कि वीडियो में दी गई जानकारी आप सब लोगों को अच्छी लगी होगी। वीडियो देखने के लिए आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।